नमस्कार, मैं हूं रमेश अवस्थी। हमारे खास कार्यक्रम samay samwad में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ एक खास मेहमान, उत्तर प्रदेश सरकार के बेसिक शिक्षा मंत्री डॉक्टर सतीश द्विवेदी। सतीश द्विवेदी विद्यार्थी परिषद से जुड़े रहे हैं और विद्यार्थी परिषद में इन्हें थिंक टैंक के रूप में जाना जाता है। आज हम इनसे इनके विभाग के बारे में, इनके राजनीतिक जीवन के बारे में बातचीत करेंगे, लेकिन इससे पहले जान लेते हैं इनके राजनीतिक जीवन के बारे में।
बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी, एक ऐसा नाम जिनका काम बोलता है। डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी siddharthnagar के इटवा विधानसभा से विधायक हैं और इसी विधानसभा क्षेत्र के शनिचरा गांव के निवासी हैं। इनका जन्म 1 मई 1978 को हुआ था। इनके पिता का नाम अयोध्या प्रसाद दुबे है। कुल चार भाइयों के परिवार में दो भाई शिक्षक हैं, जबकि एक भाई घर पर ही रहते हैं। डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी की शादी डॉक्टर कल्याणी द्विवेदी के साथ हुई थी। इनकी पत्नी डॉक्टर कल्याणी द्विवेदी फिलहाल राजकीय डिग्री कॉलेज लखनऊ में शिक्षिका हैं। डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी की शिक्षा के बारे में अगर बात करें तो इन्होंने high school Shri Radhakrishna inter college Talpurwa से किया और इंटरमीडिएट राजकीय इंटर कॉलेज बस्ती से किया। स्नातक की परीक्षा एपीएन डिग्री कॉलेज से पास की। 2010 में उन्होंने दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय से पीएचडी की उपाधि प्राप्त की। डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी के राजनीतिक सफर की बात करें तो ये कॉलेज में पढ़ाई के दौरान ही विद्यार्थी परिषद से जुड़ गए। इसके बाद सक्रिय राजनीति में आ गए। पहले प्रयास में विधायक बनने में सफल रहे। 2017 में हुए प्रदेश की 17वीं विधानसभा के चुनाव में इन्होंने खाटी समाजवादी नेता माता प्रसाद पांडे को हराया।
मैं भारत की प्रभुता और अखंडता
अगस्त 2019 में योगी आदित्यनाथ सरकार के पहले कैबिनेट विस्तार के बाद इन्हें बेसिक शिक्षा विभाग का दायित्व राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार के रूप में दिया गया।
तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या।
ब्यूरो रिपोर्ट, saharasamay.
अभी आपने देखी डॉक्टर सतीश द्विवेदी की जीवन यात्रा। डॉक्टर साहब, हमारे खास कार्यक्रम samay samwad में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार, धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, आप विद्यार्थी परिषद से आपने राजनीतिक यात्रा चालू की और कार्यालय मंत्री से शुरुआत की और आज आप प्रदेश के मंत्री बने हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं?
siddharthnagar मेरा पैतृक निवास है। वहाँ से हाई स्कूल की परीक्षा उत्तीर्ण करके मैं बस्ती आया। राजकीय इंटर कॉलेज में इंटरमीडिएट में प्रवेश लिया। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स ग्रुप का छात्र रहा, लेकिन केमिस्ट्री मुझे बहुत परेशान करती थी और उस समय ये जानकारी नहीं थी कि केमिस्ट्री की जगह पर डिफेंस स्टडीज़ या जाग्रफी कोई दूसरा विषय ले सकते हैं, ये ध्यान में नहीं था। तो केमिस्ट्री से परेशान होकर के साइंस छोड़ दिया। फिर एपीएन पीजी कॉलेज में बीए में एडमिशन लिया। अब चूँकि साइंस पढ़कर आया था तो एक दो सीनियर जो लोग थे उनसे सब्जेक्ट के बारे में चर्चा किया और लोगों ने जिन विषयों का सुझाव दिया तो पॉलिटिकल साइंस, मेडिवल हिस्ट्री, मध्यकालीन इतिहास और इकोनॉमिक्स, इन तीन विषयों को लेकर के बीए में प्रवेश लिया। अच्छा लगने लगा। साइंस वाले विद्यार्थी के दृष्टिकोण से पढ़ाई शुरू की तो बहुत जल्दी ही अपने शिक्षकों का चहेता बन गया। लेकिन उसी दौरान एपीएन पीजी कॉलेज में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के द्वारा स्वामी विवेकानंद की जयंती का सप्ताह मनाया जा रहा था। 12 जनवरी को उनकी जयंती मनाने के बाद 12 जनवरी से 23 जनवरी तक विद्यार्थी परिषद स्वामी विवेकानंद जयंती को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में और फिर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को रक्तदान दिवस के रूप में, और इस बीच में कई सारे वो प्रतियोगिताएं करते थे। भाषण प्रतियोगिता, वाद विवाद प्रतियोगिता, निबंध लेखन प्रतियोगिता, कहानी लेखन प्रतियोगिता। और हमारे कॉलेज की ओर से, हमारे एपीएन कॉलेज में एक प्रौढ़ सतत एवं प्रसार शिक्षा विभाग था, एनएसएस था, हमारे एक टीचर थे जो हमको इकोनॉमिक्स भी पढ़ाते थे, डॉक्टर आर डी मौर्य जी, उनके देख रेख में प्रौढ़ सतत और प्रसार शिक्षा विभाग के द्वारा बहुत सारे डिबेट और इस भाषण की प्रतियोगिताएं होती थीं। तो एक दौर ऐसा चला, मैंने एडमिशन लेते ही बीए प्रथम वर्ष में इन सभी प्रतियोगिताओं में मुझे प्रथम पुरस्कार मिलते थे। तो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के लोगों को उस समय लगा कि इस लड़के को संगठन से जोड़ना चाहिए, जोड़ना चाहिए।
काम का है हमारे
और अभी जो बस्ती के सांसद हैं श्री हरीश द्विवेदी जी, वहाँ जिला प्रमुख हुआ करते थे। एक साल उन्होंने लगातार प्रयास किया। मैं मना करता रहा कि नहीं, हाँ, लगता समझ में नहीं आता था कैसा संगठन है, क्या है। अमूमन छात्र संगठन छात्र आंदोलन करते हैं तो थोड़ा उससे दूर रहना चाहते थे कि गांव से आए हैं पढ़ने के लिए, तो उससे भागते थे। लेकिन धीरे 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 एकाध कार्यक्रमों में, बैठकों में जाने से लगा कि नहीं, ये संगठन तो थोड़ा अलग ढंग का है।
योगी जी से कब आपकी मुलाकात हुई, पहली मुलाकात?
गोरखपुर रहने के कारण पढ़ाई के दौरान उन्नीस सौ छियानवे में एमए करने गया, तो चूँकि हम लोग विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता थे और मंदिर का और योगी जी का, बड़े महाराज जी का, संघ परिवार के सभी संगठनों, विशेषकर विद्यार्थी परिषद के प्रति बड़ा स्नेह रहता था। हम लोगों के कोई बड़े कार्यक्रम होते थे तो उनमें व्यवस्था के सहयोग के लिए जाते थे। और योगी जी चूँकि युवा थे तो इसलिए भी हम लोगों के अभ्यास वर्ग में, अधिवेशनों के कार्यक्रमों में आना जाना, विश्वविद्यालय में छात्र संघ के चुनाव होते थे तो भी कई बार उनसे हम लोग मिलते थे उस संदर्भ में।
ये विचार कब आया कि अब तो राजनीति करनी है और विधायक का चुनाव लड़ना है?
ये बात 2007 की है। तब भारतीय जनता पार्टी में यहाँ प्रदेश संगठन मंत्री हुआ करते थे माननीय नागेंद्र जी, इस समय बिहार के संगठन मंत्री हैं।
तो पार्टी का एक प्रशिक्षण प्रकोष्ठ शुरू हुआ था, जिसमें पार्टी के कार्यकर्ताओं को श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी, दीनदयाल जी और ऐसे अटल जी, इन सब लोगों के जीवन के बारे में चर्चा करना और वैचारिक सांस्कृतिक राष्ट्रवाद क्या है, भारतीय जनता पार्टी का इतिहास विकास क्या है, जनसंघ से लेकर अब तक की विकास यात्रा क्या है, अनुच्छेद 370 को लेकर हमारा विचार क्या है, राम जन्मभूमि को लेकर पार्टी का स्टैंड क्या है, इन पार्टी के कामकाज के तरीकों को लेकर, कार्य पद्धति को लेकर, सदस्यता को लेकर के, संगठन की संरचना को लेकर के ये जो प्रशिक्षण वर्ग होते थे उसके लिए एक प्रशिक्षण प्रकोष्ठ बना था। लोकसभा चुनाव 2014 का हुआ, हमारी जिम्मेदारी बस्ती में लगी हुई थी, मैं वहाँ चुनाव में बस्ती काम कर रहा था और वहीं से उस चुनाव में इन्वॉल्व होने के कारण और मोदी जी का भारत की राजनीति में उभार और राजनीति में तमाम सारे प्रोफेशनल लोगों का आना और ये लगा कि और भी प्रोफेसर्स हैं और भी डॉक्टर्स हैं, तो ऐसे लोगों को राजनीति में आना चाहिए ताकि जो अपराधी प्रवृत्ति के लोग, ठेकेदार प्रवृत्ति के लोग जो राजनीति में हैं, केवल कोसने से काम नहीं चलेगा, हमारे जैसे लोगों को आगे आना चाहिए। वो धीरे धीरे बात घर कर गई। 2014 की लोकसभा चुनाव के बाद क्षेत्र में फिर सक्रिय हो गया अपनी विधानसभा में, इस दृष्टि से कि मौका मिलेगा चुनाव लड़े।
डॉक्टर साहब, पहली बार आप चुनाव लड़े और इतने बड़े व्यक्ति को आपने हराया और पहली बार ही मंत्री बने और मंत्री में भी स्वतंत्र प्रभार, उसमें आपने कैसा महसूस किया जब मंत्रिमंडल की आपने शपथ ली, वो भी स्वतंत्र प्रभार के रूप
देखिए जब देखिए जब मैं टिकट मांग रहा था कि मुझे चुनाव लड़ने का अवसर दिया जाए, तो बहुत सारे लोग गंभीरता से नहीं ले रहे थे। पार्टी में भी बहुत सारे लोगों को लगता था कि हमको एक अच्छे कार्यकर्ता के रूप में हमको हमेशा स्नेह मिलता था, पार्टी के नेताओं का स्नेह मिलता था, लेकिन सबको लगता था गोरखपुर रहा है, कुशीनगर नौकरी किया है और इतने बड़े व्यक्ति के सामने वहाँ जा कर के कैसे लड़ेगा।
देखा जाता चुनाव लड़ना एक।
लेकिन इसीलिए Bharatiya Janata party party with the difference हम कहते हैं, ये बहुत अलग है इसकी कार्य पद्धति। तत्कालीन हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ने और हमारे प्रदेश संगठन मंत्री जी जो अभी हैं माननीय सुनील बंसल जी और ऊपर के नेतृत्व ने, जिन लोगों की भी भूमिका होती है टिकट वितरण में, सबने, मेरा कोई, मेरी कोई राजनीतिक पृष्ठभूमि नहीं थी, मैं कोई आर्थिक रूप से इतना संपन्न नहीं था कि मैं ऐसे लोगों का मुकाबला कर पाता, लेकिन एक कार्यकर्ता होने की जो मेरी पूंजी थी, एक कार्यकर्ता के रूप में पार्टी में जो पहचान थी, पार्टी ने दांव पर लगाया एक तरह से मुझे। और ईश्वर की कृपा, जनता जिस विकल्प को तलाश रही थी वो विकल्प पा गई। मेरा प्रोफेसर होना, डिबेटर होने के नाते अपनी बात को अच्छी तरीके से लोगों के बीच रखना, उस क्षेत्र का जो पिछड़ापन था, कोई राजकीय डिग्री कॉलेज नहीं, पूरी विधानसभा में कोई नगर पंचायत नहीं, कोई फायर स्टेशन नहीं, आईटीआई नहीं, पॉलिटेक्निक नहीं, स्टेडियम नहीं, सड़कें खराब, बिजली खराब, मैंने इन मुद्दों को एक डिबेटर की तरह ठीक से अपने चुनाव में उठाया। मैं तो इतना ही कहता हूँ कई बार कि जो 2017 का जो चुनाव जीत कर आया मैं, उसमें मेरा कम, आ, मेरी पार्टी और माननीय मोदी जी का योगदान ज़्यादा रहा।
यहाँ पर लेते हैं छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद द्विवेदी से हमारी बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा।
ब्रेक के बाद फिर आपका स्वागत है। हमारे साथ हैं बेसिक शिक्षा मंत्री डॉक्टर सतीश द्विवेदी जी। द्विवेदी जी, एक बड़ा खास मसला है प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा में अध्यापकों की भर्ती का। आपने कहा था जल्दी ही भर्ती प्रक्रिया चालू होगी, लेकिन अभी भी मामला अधर में लटका हुआ है।
देखिए, जब मैं मुझे 21 अगस्त को शपथ ग्रहण मंत्री के रूप में मैंने किया, दो तीन दिन बाद मुझे विभाग मिला। इस विभाग की जिम्मेदारी मिलते ही ये भर्ती परीक्षा जनवरी 19 में हो चुकी थी। मैं तो मंत्री बना अगस्त में, अगस्त लास्ट में। तभी अभ्यर्थी उस समय मिलना शुरू किया उन्होंने और कहा साहब मामला हाई कोर्ट में है और तारीख पर तारीख लग रही है और इसके कारण से देरी हो रही है, थोड़ा इसको जल्दी करा दीजिए। मैं इस संदर्भ में माननीय मुख्यमंत्री जी से मिला तो उनके मन में भी ये पीड़ा थी, वो भी चाहते थे, क्योंकि योगी सरकार बनते ही आपने देखा होगा पहली प्राथमिकता थी उनको कि अधिक से अधिक नौजवानों को रोजगार मिले। उन्होंने भी मुझसे कहा कि नहीं, मैं भी चाहता हूँ कि उनहत्तर हज़ार ये जो बच्चे हैं ये इनको रोजगार भी मिले और स्कूलों को टीचर भी मिले, इसलिए जो हो सकता है करो, सरकार की ओर से कोई कोताही नहीं होनी चाहिए, इसकी त्वरित पैरवी होनी चाहिए, इस मामले का निस्तारण होना चाहिए। फिर मेरी महाधिवक्ता महोदय से बात हुई, मेरे विभाग में मीटिंग हुई और लगातार हर तारीख पर महाधिवक्ता ने जाना शुरू किया, सरकार की ओर से तेजी लाई गई और उसका परिणाम ये हुआ कि आपने देखा होगा कि कोरोना का लॉकडाउन चल रहा था और उस बीच हाई कोर्ट से फैसला आया। जैसे ही फैसला आया मैं उनसे मिलने गया कि क्या मार्गदर्शन है आपका इसमें। उन्होंने कहा नहीं बिल्कुल ये रोजगार का मामला है और करना चाहिए, आगे बढ़ो, ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया अपना करके इसको पूरा करो। और हम लोगों ने भर्ती प्रक्रिया को बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ाना शुरू किया। 8 मई को नोटिफिकेशन आया और अंतिम आवेदन मांगा गया और फिर 3 जून से 6 जून तक हम लोगों ने काउंसलिंग की प्रक्रिया रखी थी। हमारी काउंसलिंग शुरू भी हो गई थी। 6 जून के बाद हम नियुक्ति पत्र देने वाले भी थे, लेकिन उसी बीच फिर मामला हाई कोर्ट में चला गया, कुछ प्रश्नों के उत्तर को लेकर स्टे हो गया और वो मामला फिर हम सुप्रीम कोर्ट में गए। सुप्रीम कोर्ट में 14 जुलाई को डेट लगी हुई है। तो ये सब सारी परिस्थितियां हैं, इन परिस्थितियों के कारण नहीं हो पा रहा है मामला अभी। 14 जुलाई को हम उम्मीद करते हैं कि हमको माननीय सर्वोच्च न्यायालय की ओर से जैसा आगे दिशा निर्देश मिलेगा उस हिसाब से काम करेंगे। लेकिन पूरी ईमानदारी से योगी सरकार, माननीय मुख्यमंत्री जी और हम सभी यथाशीघ्र इस भर्ती को पूरा करना चाहते
डॉक्टर साहब, इस बीच में फर्जी शिक्षकों के भी मामले आए हैं जिसमें अन, अनामिका शुक्ला जैसे मामले हैं, तो क्या पूरा मामला था?
हैं। ये मामला कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से जुड़ा हुआ मामला है। केंद्र सरकार का एक प्रोजेक्ट है, उसके आधार पर ये आवासीय कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय चलते हैं, जहां S C, S T, O B C और जनरल कैटेगरी की भी गरीब जो परिवारों की बच्चियां हैं, कक्षा 6 से 8 तक की, उनकी वहाँ आवासीय शिक्षा पूरी होती है, रहना खाना सारी चीज़ें वहाँ पर। अभी अभी जा कर के केंद्र सरकार का एक प्रोजेक्ट आया है, हम उसको 9 से 12 भी करने वाले हैं।
अब वहाँ जो शिक्षिकाओं की नियुक्ति होती है वो पूरी तरह से संविदा पर होती है, ग्यारह महीने के लिए होता है और कोई इंटरव्यू नहीं होता है। विज्ञापन निकलते हैं गणित शिक्षक, विज्ञान शिक्षक, ऐसे अलग अलग पार्ट टाइम फुल टाइम शिक्षिकाओं की। डायट प्रिंसिपल की अध्यक्षता में एक कमेटी होती है जिसमें बीएसए भी होते हैं, डीएम के प्रतिनिधि भी होते हैं। लोग आवेदन करते हैं और उनका बायोडाटा और उनका जो प्रमाण पत्र होते हैं वो देख करके सूची जारी हो जाती है, उनकी नियुक्ति होती है। अब ये मामला ये आया कि एक अनामिका शुक्ला नाम की महिला अभ्यर्थी, उनके डॉक्यूमेंट का इस्तेमाल करके कई सात आठ विद्यालयों में दूसरे महिलाएं, लड़कियां अनामिका शुक्ला बन गईं। मैं ही मैं ही अनामिका शुक्ला हूं और उस नाम पर, चूंकि आवेदन अलग अलग हुए, कोई प्रदेश स्तर पर भर्ती होती नहीं है, जिला स्तर पर आवेदन होता है, उस डॉक्यूमेंट की मेरिट अच्छी रही होगी इसलिए कि अगर इस डॉक्यूमेंट से भरेंगे तो सिलेक्शन हो जाएगा अलग अलग जगहों पर।
उनके नाम पर नौकरी कर रही है।
अब उसमें कुछ लोग उसमें जुड़े थे। माननीय मुख्यमंत्री जी के आदेशानुसार तुरंत ही ये जांच हम लोगों ने एसटीएफ को सौंप दी थी। एसटीएफ जांच कर रही है, किन लोगों ने मिल करके ये किया है, उसके पीछे कौन है, या विभाग में भी कोई अधिकारी कर्मचारी की उसमें कोई मिली भगत रही है, उस पूरे मामले की जांच हो रही है। और
डॉक्टर साहब, अक्सर देखा गया है और उत्तर प्रदेश के बारे में माना जा रहा है कि जो भी बेसिक शिक्षा के स्कूल है, प्राइमरी स्कूल है, उनकी स्थिति काफ़ी जर्जर स्थिति में है। ऐसे में कई जगह ऐसे हैं कि बरसात के दिनों में स्कूलों में छतें टपक रही हैं, बच्चे पढ़ रहे हैं, तो इनके लिए कुछ सरकार एक ठोस योजना बना रही है।
देखिए, उत्तर प्रदेश में 2017 में योगी सरकार आने के बाद ही आप लोगों ने देखा होगा एक शब्द बहुत चर्चा में है इस समय, ऑपरेशन कायाकल्प। माननीय मुख्यमंत्री जी का की प्राथमिकता बनी कि जो स्कूलों की जर्जर स्थिति है, जिस पर पिछले तीन सालों में ध्यान नहीं दिया गया, उनको ठीक किया जाए, अवस्थापना सुविधाओं को ठीक किया जाए। दूसरी प्राथमिकता योगी सरकार की ये रही कि जो छात्र छात्राओं को दी जाने वाली सुविधाएं हैं, पाठ्य पुस्तकें हैं, बैग हैं, जूते मोजे हैं, यूनिफॉर्म है, स्वेटर की शुरुआत उत्तर प्रदेश ने अपनी ओर से की, इनको लेकर के। और तीसरी प्राथमिकता यह रही कि जो एकेडमिक पोर्शन है, बेसिक शिक्षा में पढ़ाई लिखाई कम, नॉन एकेडमिक पोर्शन पर ही ज़्यादा उलझा रहता था विभाग, तो इन तीनों क्षेत्रों में सुझाव सुधार को लेकर हम लोगों ने काम करना शुरू किया। और आपको इस समय सुखद आश्चर्य होगा, माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो सरकार आई है मार्च अप्रैल में, जून सत्रह के बाद से ऑपरेशन कायाकल्प शुरू किया। आज हमारे एक लाख उनसठ हज़ार विद्यालयों में तिरानवे हज़ार से ये लॉकडाउन में अभी जो मनरेगा के अंतर्गत भी अब सरकार ने कायाकल्प को ले लिया है, इसके पहले का आंकड़ा मैं बता रहा हूँ, अब आंकड़े बढ़ गए होंगे। लॉकडाउन से पहले ही तिरानवे हज़ार से अधिक स्कूलों का कायाकल्प हो चुका था।
मंत्री जी, आपके विभाग ने एक प्रेरणा ऐप चालू किया, लेकिन इसका सबसे ज़्यादा विरोध शिक्षक ही कर रहे हैं, तो ये प्रेरणा क्या है जिसका विरोध शिक्षक इतने बड़े स्तर पर कर रहे हैं?
देखिए, हुआ क्या, सरकार को ये अनुभव हुआ कि हम स्कूलों का इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक कर रहे हैं। योगी सरकार ने बच्चों को अच्छी दो जोड़ी रंगीन यूनिफॉर्म देना शुरू किया, जूते मोजे देने शुरू किए। पहले केवल ड्रेस मिलता था, जूता पहनकर बच्चे नहीं आते थे। और किताबें, बैग, ये सारी सुविधाएँ ठंडियों में बच्चे जाड़े में बिना यूनिफॉर्म के आते थे तो फिर यूनिफॉर्म का कोई मतलब नहीं रह जाता था। तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने पहल करके स्वेटर देने की बात कही। ये सारी चीज़ें करने के बाद भी जो मूल मंत्र था वो शिक्षक था। जब शिक्षक स्कूल में नहीं आएगा, समय से नहीं आएगा, पढ़ाई नहीं होगी, तो ये सब करके हम क्या करेंगे। इसलिए हम लोगों का इस बात पर ध्यान गया और उत्तर प्रदेश ये स्वीकार करना चाहिए हमको, उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा विभाग में योगी सरकार आने के पहले जो पहचान थी, एक सामान्य धारणा थी कि टीचर स्कूल नहीं जाते या जाते हैं तो दस्तखत करके चले आते, पढ़ाते नहीं। तो इन सब चीज़ों को लेकर के, और इतना ही नहीं, केवल उपस्थिति को लेकर नहीं, उनके वेतन का मामला, उनके एप्लीकेशन का मामला, इन सब सारी चीज़ों को हम लोगों ने ऑनलाइन करने की कोशिश की। उसके लिए एक प्रेरणा टेक्निकल फ्रेमवर्क लेकर के आए। उसी में एक हिस्सा, अभी उसी का एक हिस्सा था कि सेल्फी के माध्यम से अटेंडेंस, कि स्कूल पहुँचें तो रियल टाइम अटेंडेंस मिले। एक टेबल अपने जो स्मार्टफोन है, स्मार्टफोन में प्रेरणा आपको डाउनलोड करें और अपने बच्चों के साथ उस बिल्डिंग पर खड़े होकर के एक सेल्फी भेजें। तीन बार का था, एक पहुंचते समय, एक मिड डे मील के समय कि मिड डे मील बना के नहीं बना, बच्चों ने भोजन किया कि नहीं किया, और एक जाते समय।
इन आउट।
कुल मिला के कोशिश थी कि शिक्षक शत प्रतिशत स्कूल आएँ, स्कूल में रहें, अपने दायित्वों का निर्वहन करें। तो पहले तो शिक्षकों ने कहा कि हमारे पास स्मार्टफोन नहीं है, तो हम लोगों ने मान लिया। अब हम उसकी कवायद हम कर रहे हैं, हम टैबलेट हर स्कूल को देने के लिए प्रयास कर रहे हैं। एक बार टेंडर हुआ था, लॉकडाउन के कारण निरस्त करना पड़ा, पुनः टेंडर हुआ है, जल्दी ही हम हर स्कूल को एक टैबलेट दे देंगे ताकि ये सेल्फी वाली प्रक्रिया शुरू हो जाए।
तो मंत्री जी, हम ये माने कि प्रेरणा ऐप लागू रहेगा और शिक्षक चाहे जितना भी विरोध करें ये रुकेगा नहीं।
बिल्कुल आ, हम जल्दी ही टैबलेट उपलब्ध करा देंगे। हमारा ये प्रेरणा ऐप तो वैसे भी लागू है।
मंत्री जी, कोरोना के समय में ऑनलाइन शिक्षा व्यवस्था की गई है।
देखिए, आपको जानकर आश्चर्य होगा, जब ये लॉकडाउन से पहले भी माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देशानुसार एक हम लोगों की मीटिंग हुई थी और उसी में ते, तेरह मार्च से ही हम लोगों ने स्कूल से लेकर यूनिवर्सिटी तक सब बंद कर दिए गए थे। हमने हमारे अधिकारियों से बात की और हम लोगों ने तय किया कि ऑनलाइन क्लासेज शुरू करेंगे। व्हाट्सएप के माध्यम के हमारे टीचर्स ने होमवर्क देना शुरू किया, फिर बच्चे होमवर्क करके व्हाट्सएप पर फ़ोटो खींचकर भेजने लगे।
मंत्री जी, सरकारी स्कूलों के अलावा में जो कॉन्वेंट स्कूल है उनकी जो कोरोना के समय में फीस के बारे में सरकार ने कुछ निर्णय लिए, लेकिन उसके बाद भी अब कई जगह ये देखने में आया है, सुनने में आया है कि अभी भी कॉन्वेंट स्कूल किसी न किसी बहाने से, अभिभावकों से मनमानी फीस वसूल रहा है। तो इस पर सरकार क्या कर रही है?
देखिए, योगी सरकार ने तुरंत ही ये चिंता करते हुए कि बहुत सारे अभिभावक जिनके रोज़ कमाने खाने वाले जो लोग थे उनकी आमदनी बंद होने के कारण या कई अन्य कारणों से, तो तुरंत ही सरकार ने कहा, पहली बात तो ये आदेश किया कि इस साल कोई भी निजी विद्यालय, सरकारी विद्यालय में तो फीस लगती नहीं, कोई भी निजी विद्यालय फीस नहीं बढ़ाएंगे, जैसा वो हर साल पाँच परसेंट, दस पर, पाँच से लेकर दस परसेंट तक जो वृद्धि करते थे।
हाँ।
दूसरी रियायत सरकार ने दी कि तीन तीन महीने पर जो निजी विद्यालय फीस लेते हैं, तीन महीने का फीस देना मुश्किल होगा अभिभावकों के लिए, इसलिए वो तीन महीने के बजाय एक महीने में लेंगे। और तीसरी बात ये कही गई कि अगर इस बीच कोई नहीं दे पा रहा है शुल्क तो आप उस पर कोई दबाव नहीं बनाएंगे।
सतीश द्विवेदी से हमारी बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा। यहाँ पर लेते हैं छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद फिर आपका स्वागत है। हमारे साथ हैं प्रदेश के बेसिक शिक्षा मंत्री डॉक्टर सतीश द्विवेदी जी। आपने कहा कि जो मैकाले की शिक्षा व्यवस्था थी उससे कहीं गलत शिक्षा व्यवस्था की जो संरचना की वो कपिल सिब्बल ने की।
असल में बहुत सारे मामलों में देखिए, किसी भी प्रदेश का जो बेसिक शिक्षा विभाग है, सर्व शिक्षा अभियान के माध्यम से केंद्र सरकार की बहुत सारी फंडिंग होती है, केंद्र सरकार के बहुत सारे जो पहल होती है उसको हम अपने यहाँ लागू करते हैं। शिक्षा नीति केंद्र सरकार के माध्यम से तय होती है। कपिल सिब्बल जी के समय में तमाम सारी ऐसी स्कूलों के संचालन को लेकर के और अन्य चीज़ों को लेकर के ऐसे इस तरह के नियम, ये विभागीय चर्चा जब मैं मंत्री बना और विभाग की समीक्षा करता था तो बहुत सारे उस समय के संदर्भों की बात ऐसी आती थी, इतनी ज़्यादा लाल फीताशाही हो गई थी, इतने नियम कानून ऐसे हो गए थे जिसके कारण से बहुत नई पहल नहीं हो पाती थी। तो उसको लेकर किसी कार्यक्रम में मैंने वो बातें कह दी थी, कई उसके संदर्भ थे, लेकिन उनमें से बहुत सारी चीज़ों को हम लोग ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं।
मंत्री जी, बेसिक शिक्षा विभाग हमेशा भ्रष्टाचार के लिए चर्चित रहता था। इस सरकार ने ऐसे कौन-कौन से कदम उठाए हैं जिससे भ्रष्टाचार उजागर हुआ है और भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कार्रवाई हुई है?
देखिए, हम जो तकनीक को बढ़ावा देने की बात कर रहे हैं उसके पीछे आधुनिक बनाने की, गुणवत्ता बढ़ाने की बात तो है ही, कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार रोकने की भी बात है। आप देखिए, फर्जी शिक्षक काम कर रहे थे इस प्रदेश में बरसों से, लेकिन कभी पकड़ में नहीं आते थे। जब हमने मानव संपदा पोर्टल लागू कर दिया इसी प्रेरणा तकनीकी फ्रेमवर्क में, और जब एक एक शिक्षक का डेटा हम अपलोड करना उस पर शुरू कर रहे हैं, तो कहीं भी एक डेटा दो जगह जैसे ही अपलोड हो रहा है तो हमारी पकड़ में आ जा रहा है। अनामिका शुक्ला का प्रकरण भी जब मानव संपदा पोर्टल को हमने कस्तूरबा में भी लागू कर दिया और डेटा फीडिंग शुरू हुई तो पकड़ में आया। अभी और भी जो ऐसे लोग हैं तेजी से पकड़ में आ रहे हैं।
सर्व शिक्षा अभियान में आपकी विभाग ने कितनी सफलता पाई है?
सर्व शिक्षा अभियान इन सब चीज़ों से जुड़ा हुआ है। सर्व शिक्षा अभियान के दो तीन महत्वपूर्ण आयाम हैं। एक तो हंड्रेड परसेंट इनरोलमेंट का जो लक्ष्य होता है, शत प्रतिशत बच्चे स्कूल आएँ, हमने इसमें कामयाबी हासिल की है। योगी सरकार के इस कार्यकाल में पिछले तीन वर्षों में उत्तर प्रदेश में एक ट्रेंड योगी सरकार के आने के पहले का ये चल रहा था कि धीरे धीरे सरकारी स्कूलों में बच्चे कम हो रहे थे, गांव देहात के भी प्राइवेट स्कूलों में बच्चे जा रहे थे। लेकिन मुझे बताते हुए प्रसन्नता हो रही है कि योगी सरकार के इस तीन वर्ष के सर्व शिक्षा अभियान के प्रयासों के परिणाम स्वरूप पचास लाख से अधिक नए बच्चे हमारे स्कूलों में आए हैं, एनरोलमेंट बढ़ा है।
मंत्री जी, आपने एक बयान दिया जिसमें आपने कहा कि प्राइमरी स्कूल की शिक्षा अब कॉन्वेंट स्कूल के बराबर होगी, तो कॉन्वेंट स्कूल में तो बहुत सुविधाएं दी जाती हैं, तो ऐसा कैसे कर पाएगी सरकार?
नहीं, इस, इस तरह इस तरह का बयान हमने कभी नहीं दिया कॉन्वेंट स्कूलों की बराबरी का।
इतनी सुविधाएं तो आप दे नहीं पा रहे हैं।
मैं तो कॉन्वेंट स्कूलों को आदर्श मानता ही नहीं।
जी।
मैं समझता हूँ कि भारत की जो परिस्थिति है, भारत का जो परिवेश है, भारतीय शिक्षा व्यवस्था का अपना एक मॉडल होना चाहिए। वो किसी व्यवस्था का नकल नहीं कर सकते। हाँ, मैं इतना ज़रूर विभिन्न कार्यक्रमों में या मीडिया के सामने कहता रहता हूँ कि योगी सरकार की, हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी की और मेरी भी ये प्राथमिकता है कि गांव, गरीब, मजदूर, किसान और दिहाड़ी मजदूर, रिक्शा वाला, ठेला वाला, इन सब के बच्चे भी उसी तरह की शिक्षा प्राप्त करें जो संपन्न वर्ग का जो अभिभावक है वो अपने बच्चों को जहाँ भेजता है। एट पार होना चाहिए। हमारे मुख्यमंत्री जी इस बात को कहते हैं कि समान शिक्षा होनी चाहिए। गरीब का बच्चा हो, अमीर का बच्चा हो, शहर का बच्चा हो, गांव का बच्चा हो, व्यापारी का बच्चा हो, किसान का बच्चा हो, मजदूर का बच्चा हो, सबको एक तरह की शिक्षा मिलनी चाहिए।
मंत्री जी, आपने कहा था कि जल्द ही ट्रांसफ़र नीति लागू होगी और जो भी शिक्षक पाँच साल का जो कार्यकाल होता था उसको तीन साल कर दिया जाएगा, महिलाएं के लिए एक साल कर दिया जाएगा। और आपने ये भी कहा था कि सुदूर जो शिक्षक हैं वो पास में एक किलोमीटर पास आ सकेंगे, लेकिन अभी तक ये लागू नहीं हो पाया।
अच्छा लग रहा है मुझे कि आप इतना ध्यान है एक एक बात पर जो हमने कही है। हम ये, ये कहते ही हमने उसको साकार कर दिया था।
जी।
हमारी नई ट्रांसफ़र पॉलिसी बन गई थी जिसमें हमने पहले पाँच साल की सेवा पर ट्रांसफ़र होता था, पुरुषों के लिए तीन साल कर दिया। महिलाओं के लिए एक साल करने के पीछे एक सोच थी कि कई लड़कियां जो अनमेरिड होती हैं सेवा में आती हैं और प्रायः जैसे नौकरी लग जाती है गार्जियन फिर शादी करने लगते हैं, तो शादी हो जाती थी, फिर ससुराल कहीं दूर होता था, तो उनको तीन साल पाँच साल इंतज़ार करना मुश्किल होता था, तो उनके लिए ट्रांसफ़र का जो पीरियड है एक साल कर दिया कि एक साल के बाद वो अप्लाई कर सकती हैं। और एक और विशेष बात बताना चाहता हूँ, पूरे देश में शायद पहली बार उत्तर प्रदेश सरकार ने किया होगा, क्योंकि स्वयं माननीय मुख्यमंत्री जी जो हमारे सैनिक हैं, जो सीमा पर लड़ते हैं, उनके लिए विशेष सोचते हैं, तो सैनिकों की पत्नियों के लिए या महिला कोई सैनिक है तो उनके पति के लिए, उनके सैनिक जो पाल्य थे उनके लिए सारी कंडीशन हटा दी, न तीन साल न एक साल, और इतना कर दिया कि वो अन्य लोगों, मतलब आप उनके अन्य लोगों को तो उनके गांव में नहीं ट्रांसफ़र दे सकते, लेकिन वो तो अपने गांव में भी जाना चाहें तो वहाँ भी ट्रांसफ़र देंगे, ताकि हमारा सेना का जवान जब छुट्टी पर आए तो अपने परिवार के साथ रह सके।
शिक्षा मित्रों का एक बड़ा मामला है प्रदेश में, इसका कोई स्थायी हल निकलेगा या इसके लिए क्या योजना सरकार बना रही है?
नहीं, इसमें देखिए कोई नई योजना की बात नहीं है। शिक्षा मित्रों की भर्ती तब हुई थी जब बड़ी संख्या में शिक्षकों के पद रिक्त थे, शिक्षक भर्ती नहीं हो पा रही थी, तो पैरा टीचर्स के रूप में यानी अतिरिक्त शिक्षक के रूप में कोई खाली पदों, रिक्त पदों के सापेक्ष ही भर्ती नहीं हुई थी।
अध्ययन अध्यापन बाधित ना हो इसलिए इनको रखा गया था, एक लाख छत्तीस हज़ार सैंतीस हज़ार के आसपास की संख्या। बीच में पिछली समाजवादी पार्टी की सरकार ने इनको समायोजित करके स्थायी करने को कहा, लेकिन उसके लिए जो आवश्यक कानूनी उपबंध थे वो नहीं किए। तो जो बच्चे थे जो जो नया अवसर चाहते थे शिक्षक बनने का, वही कोर्ट गए थे, कोई सरकार नहीं गई थी। माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि जो समायोजन हुआ था वो गलत हुआ, उसको निरस्त किया। आपने देखा होगा जब निरस्त किया माननीय न्यायालय ने तो ये इनको स्थायी शिक्षक से वापस लौटकर साढ़े तीन हज़ार रुपये के वेतन पर आ गए। लेकिन चूंकि हमारे मुख्यमंत्री जी बहुत संवेदनशील हैं, तुरंत ही उनको लगा कि साढ़े तीन हज़ार में जीवन यापन कैसे होगा, और उन्होंने इनका वेतन बढ़ा करके साढ़े तीन हज़ार से दस हज़ार किया। फिर माननीय न्यायालय का जैसा निर्देश था ये हुआ कि अगली दो बार की भर्तियों में इतने पदों पर भर्ती निकाली जाए और उन भर्तियों में इनको वेटेज दिया जाए, पच्चीस नंबर तक का वेटेज दिया जाए, क्योंकि हर साल की सेवा पर ढाई नंबर और सबकी सेवा दस साल से अधिक है तो पच्चीस नंबर सबको मिलना ही था। तो हम उसका पूरी तरह से अनुपालन कर रहे हैं।
मंत्री जी, अगर आपसे बात की जाए विभाग की पांच उपलब्धियों के बारे में, तो आप किन किन उपलब्धियों को गिनाना चाहेंगे?
एक तो ये है कि योगी सरकार ने विद्यालयों की अवस्थापना सुविधाओं को लेकर के ऑपरेशन कायाकल्प के माध्यम से क्रांतिकारी परिवर्तन किया है। आने वाले कुछ दिनों में ही हमारे विद्यालयों के, आप समझिए, एक समय में गांव के बाहर की टूटी फूटी बिल्डिंग को लोग समझ जाते थे कि जरूर प्राइमरी स्कूल होगा। आज किसी गांव में घुसते ही जो पेंटेड और बहुत सारे कलाकारी चित्रकारी वाले खूबसूरत रंगीन बिल्डिंग जो दिखाई दे रही, तो लोगों को लग रहा है कि अच्छा ये स्कूल है, कायाकल्प हुआ होगा इसको। दूसरा, बेसिक शिक्षा में कभी टीचिंग क्वालिटी पर बात नहीं होती थी। आज हम सेट करा रहे हैं, दो बार सेट करा चुके, स्टूडेंट असेसमेंट टेस्ट करा रहे हैं, जिसमें एक एक बच्चे का एक सप्ताह बाद जब आप मेरे कार्यालय में आएंगे तो एक डैशबोर्ड आपको सामने मिलेगा। आप अपने उत्तर प्रदेश के किसी गांव के स्कूल को देखना चाहेंगे तो हम उसको क्लिक करेंगे, एक क्लिक पर वो स्कूल खुल जाएगा, कौन कितने टीचर हैं, कितने बच्चे हैं, और आप कहेंगे कि उसमें श्याम नाम के लड़के का हमको रिपोर्ट कार्ड देखना है, तो मैं अपने कंप्यूटर के क्लिक के माध्यम से उसका स्टूडेंट असेसमेंट टेस्ट का रिपोर्ट कार्ड आपको दिखाने में आ, मैं सक्षम रहूँगा। इस तरह की एकेडमिक क्वालिटी के इम्प्रूवमेंट की कोशिश कर रहे हैं। तीसरा जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज जिनको कहते हैं, चाहे वो एनुअल फंक्शन हो, चाहे वो स्पोर्ट्स हो, चाहे पेरेंट टीचर मीटिंग हो, चाहे योगा हो, इन सब चीज़ों को एक तमाम सारे निजी स्कूलों में इन्हीं जिन कारणों से आकर्षण का विषय बने रहते हैं, लोग अपने बच्चों को भेजते हैं। और जो स्टूडेंट अमेनिटीज़ हैं, जो छात्रों की सुविधाएं हैं, उनका ड्रेस, उनका जूता मोजा, उनकी फर्नीचर, उनके स्मार्ट, पंद्रह हज़ार हमने इंग्लिश मीडियम स्कूल बनाए हैं, चार हज़ार से अधिक स्कूलों में स्मार्ट क्लास बना दिए। ये जो कोशिशें कर रहे हैं।
मंत्री जी, ऐसे कितने मामले हैं प्रदेश में जो भ्रष्टाचार के खिलाफ सरकार ने कार्रवाई की?
आप समझिए, हमारे यहाँ एसटीएफ और माननीय मुख्यमंत्री जी ने आते ही, सरकार बनते ही फर्जी शिक्षकों के मामले को एसटीएफ और एसआईटी को सौंपा था। चार हज़ार के आसपास पर संदेह किया गया था कि ये हो सकते हैं। उनकी जांच के आधार पर लगभग डेढ़ हज़ार शिक्षकों की जो जांच फाइनल करके एसआईटी और एसटीएफ ने हमको दी, उनको हम बर्खास्त कर चुके हैं। कुछ ऐसे शिक्षक जो कोर्ट चले गए किसी कारण से, कोई बात थी जिसके कारण उनको समय दिया गया छः महीने का, तीन महीने का, वो चीज़ें प्रक्रिया में चल रही हैं। ये बड़ी घटना है कि डेढ़ हज़ार से अधिक शिक्षकों को इन तीन सालों में हम लोगों ने बर्खास्त किया है, एफ I R दर्ज कराएं, रिकवरी कर रहे हैं, और अभी शायद उत्तर प्रदेश के इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है।
मंत्री जी, हमारे इस कार्यक्रम के माध्यम से पूरे प्रदेश में आपको अभिभावक, बच्चे और टीचर सब लोग देख रहे हैं, क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
मैं अपने अभिभावकों को ये संदेश देना चाहूँगा कि ये कठिन समय है, बच्चों की मानसिक स्थिति पर इस कोविड नाइन्टीन की महामारी का असर कम पड़े, इसलिए हम सभी ज़्यादातर इस समय घरों पर हैं। जो सामान्य समय में बच्चों को समय नहीं दे पाते हैं, जो शिकायत रहती है कि आज का अभिभावक व्यस्त है, समय नहीं दे पाता है, उनके माता-पिता उन बच्चों को समय दें, उनको प्यार करें, उनको दुलार करें, उनके व्यक्तित्व को समझने की कोशिश करें, उनके बुरी आदतों को छुड़ाने की कोशिश करें, अच्छे संस्कार देने की कोशिश करें, उनके मनोभावों को समझें, उनकी रुचि को जानें, किस तरफ उनको जाने की इच्छा है उस, उस चीज़ को समझें, और स्वयं ये कोई हमारे ऑनलाइन क्लासेज के भरोसे ना रहें। जो अभिभावक कर सकते हैं वो अपने बच्चों को रोज़ पढ़ाने की कोशिश करें। हम किताबें भी भेज रहे हैं अन्य भी प्रयासों से, और अपने प्यारे बच्चों से ये कहना चाहेंगे, हम जल्दी ही संकट से उबरेंगे, आप घबराएं मत, घर पे रहें, खेलें कूदें।
मंत्री जी, बहुत बहुत धन्यवाद, हमारे कार्यक्रम में आपने समय दिया। ये थे उत्तर प्रदेश सरकार के शिक्षा मंत्री डॉक्टर सतीश द्विवेदी जी। सतीश द्विवेदी जी का कहना है कि योगी जी के कार्यकाल में विभाग में भ्रष्टाचार बिल्कुल समाप्त हो चुका है। उन्होंने प्रदेश के सभी अभिभावकों को और बच्चों को और टीचर्स को एक संदेश दिया है कि कोरोना का इस कार्यकाल में आप सावधानी बरतें और जल्दी ही हम इस संकट से निजात पा लेंगे और स्कूलों को पुनः खोलेंगे। आज इस कार्यक्रम में इतना ही। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए समय यूपी उत्तराखंड। सहारा।